मुश्तजनी करने की वजह से लोग अपने आप को बेकार कर चुके हैं, बेहाल कर चुके हैं। और सिर्फ मुश्तजनी ही ऐसी नहीं है, बल्कि इसके अलावा अगर आपको धात की प्रॉब्लम हो जाए, आपको चिपचिपे पानी की शिकायत हो जाए, आपको स्वपन दोष की शिकायत हो जाए, तो फिर भी आपकी टाइमिंग ज़ीरो हो जाती है, आपकी ताकत नहीं बढ़ पाती, आपके अंदर जो आसाबी ताकत होनी चाहिए वो नहीं हो पाती और इन बीमारियों की वजह से आपकी रुकावट नहीं बनती है, आप ज़्यादा देर तक अपने आप को बिस्तर पर रोक नहीं पाते हैं। जैसे ही बिस्तर पर जाते हैं फ़ौरन आपका मनी, आपका पानी निकल जाता है। और इसी को ठीक करने के लिए आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा नुस्खा बताएंगे जिसका लगकर इस्तेमाल करने से आप इस बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, मैं हूं Muhd Husain और आप देख रहे हैं Aryan Healthcare चैनल। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन जरूर दबा दें, इससे हमारी आने वाली ऐसी ही और वीडियोज़ आपके पास सबसे पहले पहुंचेंगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसमें पहली चीज़ है सालम पंजा, ये आपको 50 ग्राम लेना है। उसके बाद दूसरी चीज़ है तुख्मे कौच, यानी कौच के शुद्ध बीज, ये भी आपको 50 ग्राम ही लेने हैं। उसके बाद है सोलंगी के बीज, ये आपको 50 ग्राम लेने हैं। और फिर है मगज़ ज़िया पोता, ये भी 50 ग्राम लेना है। ईसब गोल आपको 100 ग्राम लेना है। ये सभी चीज़ें आपको मार्केट से पंसार के यहाँ से मिल जाएंगी। ये एक नंबर की बढ़िया क्वालिटी की चीज़ लेकर आएँ आप। फिर आप इन सभी चीज़ों को सुखा लें और फिर अलग-अलग बारीक चूरन तैयार कर लें। इसका जब आप सफ़ूफ बना लेंगे तो इसमें आप ईसब गोल जो आपने लिया है 100 ग्राम, उसको मिक्स कर दें और इन सारी चीज़ों को एक जगह अच्छे से मिलाकर आप किसी डिब्बे के अंदर भरकर रख दें। अब ये दवाई आपकी बनकर तैयार हो चुकी है। अब आपको इसका इस्तेमाल करना है सुबह और शाम। इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि आधा चम्मच आपको सुबह नाश्ते से पहले खानी है और आधा चम्मच शाम को खाना खाने के बाद खाना है, हल्के गर्म दूध के साथ। जब आप लगकर इस दवाई का इस्तेमाल करेंगे तो इसमें कई ऐसी जड़ी बूटियां हैं जो आपकी मनी को बनाने का काम करेगी, बढ़ाने का काम करेगी, आपके अंदर रुकावट को पैदा करने का काम करेगी, धात की प्रॉब्लम में आपको छुटकारा देगी, आपकी मनी बढ़ेगी, गाढ़ी होगी। जितनी गाढ़ी होगी उतनी देर तक आप उसको रोक पाएंगे निकलने से और आपकी नसें पट्ठे मजबूत होंगे, ढीलापन सही होगा, आसाबी ताकत आपकी बढ़ेगी, मर्दाना ताकत आपकी बढ़ेगी। इस तरह की जितनी प्रॉब्लम्स आपको हो रही हैं, चाहे वो मुश्तजनी करने की वजह से हो रही हों, चाहे किसी और वजह से हो रही हों, वो सभी आपकी पूरी तरह से ठीक होंगी। इस दवाई का जब आप इस्तेमाल कर रहे हों तो परहेज करें आप अचार का, चाउमीन, बर्गर, पिज्ज़ा, डोसा, समोसा, पकौड़ा, इन चीज़ों का। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।